Well Bigg Boss OTT two के विनर Elvish Yadav और बिग बॉस सीजन 18 के विनर मुनव्वर फारूकी दोनों के बीच में ईसीएल 2024 मैच की वजह से दोनों इस वक्त सुर्खियों में हैं। एल्विश हरियाणवी हंटर्स टीम के और मुनव्वर फारूकी मुंबई डिस्पर्सर्स टीम के कैप्टन है। इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में उनकी टीम्स के बीच में मुकाबला हुआ और मैच से पहले दोनों के बीच हल्की फुल्की नोकझोंक भी देखने को मिली। हालात तब बेकाबू हो गए जब बिग बॉस ओटीटी टू के विनर को मैच के दौरान भीड़ के कुछ लोगों ने जान से मारने की धमकियां दे दी थी। मैच के अब कई वीडियोस और फुटेजेस सामने आ रहे हैं जो कि सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहे हैं। इनमें देखा जा रहा है कि स्थिति पर काबू पाने के लिए ऑफिसर्स ने स्टेडियम को खाली करवा दिया। सिक्योरिटी प्रोटोकॉल को बरकरार रखते हुए एंट्री गेट भी सील कर दिए गए और अब स्टेडियम से बाहर निकलते वक्त की एल्विश के फैंस की कुछ क्लिप सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल भी होती हुई नजर आ रही हैं। स्टेडियम में फैंस नजर नहीं आए, लेकिन मैनेजमेंट के मेंबर्स मौजूद रहे, इसलिए मैच जो है वो कंटिन्यू रहा। हालांकि इस चौंकाने वाले इंसिडेंट ने इंटरनेट पर तहलका मचा दिया है। अभी तक एल्विश या इवेंट ऑर्गेनाइजर्स की तरफ से इस पर कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट शेयर नहीं किया गया है। सोशल मीडिया पर एक यूजर ने वीडियो शेयर कर इस पूरे इंसिडेंट के बारे में बताया था। एक रिपोर्ट की माने तो मुनव्वर फारूकी के खिलाफ खेलने के लिए Elvish Yadav को जान से मारने की धमकियां मिली। खेल से पहले अपनी बातचीत के बारे में बातचीत करते हुए बिग बॉस ओटीटी टू के विनर ने स्टैंड अप कॉमेडियन को सेकेंड रनर अप कहा था, जिस पर बाद वाले ने जवाब दिया, हर सिस्टम को ना अपडेट करने की जरूरत होती है, मुझे लगता है कि वो अपडेट दे देंगे हम। वेल, आपका इस अपडेट पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।